तो जब भी हम lines की इक्वेशन लिखने की कोशिश करते हैं तो जो चीज़ हम लिखते हैं उसे हम लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। जैसे अगर मैं एक लीनियर इक्वेशन लिखूं यहाँ पर, जैसे y equals to two x plus three, अब ये मेरी एक लीनियर इक्वेशन है। लीनियर इसलिए क्योंकि इसके अंदर जो वेरिएबल्स हैं उनकी पावर मेरी वन है। वन से ज़्यादा अगर पावर होगी तो वो लीनियर नहीं कहलाएंगे। तो यहाँ पर इस लीनियर इक्वेशन को मैं अगर graph पे प्लॉट करूं तो मुझे एक line मिलेगी। लेकिन इसी इक्वेशन को लिखने के कई और तरीके भी हैं। अगर मैं इस इक्वेशन में थोड़ी सी छेड़खानी करूं, मान लेते हैं मैं दोनों साइड फाइव से सब्ट्रैक्ट कर देता हूं, तो ये हो जाएगा y minus five is equal to two x plus three minus five यानी कि टू एक्स माइनस टू। और अगर मैं इन दोनों में से टू कॉमन ले लूं तो ये हो जाएगा y minus five equals to two times x minus one. या फिर अगर मैं इस इक्वेशन में दोनों साइड टू एक्स सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मुझे मिल जाएगा y minus two x is equal to, यहां से मेरा टू एक्स कैंसिल हो जाएगा तो ये बचेगा सिर्फ थ्री। अब इस तरह से मैं इनफाइनाइट तरीकों से इस इक्वेशन को लिख सकता हूं, लेकिन इस वीडियो में हमारा ध्यान इस फॉर्म पे रहेगा कि जो y equals to two x plus three लिखा हुआ है, इसको हम maths में slope-intercept form बोलते हैं। मैं यहां लिखता हूं, इसको हम बोलते हैं slope-intercept form. और हम जानने की कोशिश करेंगे कि किसी भी line की इक्वेशन को इस फॉर्म में लिखने के क्या फायदे हैं और इसको slope-intercept form क्यों बुलाते हैं। अब ये जो बाकी अलग फॉर्म्स हैं ये भी हमारे काम की हैं, लेकिन इनको हम किसी और वीडियो में पढ़ेंगे। अभी के लिए हम इस पर ध्यान देते हैं। ये लिखा हुआ है y equals to two x plus three. अब इसका अगर मुझे graph बनाना हो तो मुझे कम से कम दो पॉइंट चाहिए होंगे। अगर मैं x और y coordinate mark करूं, अब मैं देखूं अगर अलग अलग x पे मेरे y की क्या वैल्यूज आ रही हैं, तो सबसे पहले अगर मैं x की वैल्यू जीरो डालूं, जो सबसे सिंपल वैल्यू है x की, अगर मैं यहाँ पर जीरो डालूं तो मेरा जो आउटपुट है वो हो जाएगा टू टाइम्स जीरो प्लस थ्री यानी कि थ्री। तो जब मैं x की वैल्यू जीरो डालता हूँ तो मुझे y की वैल्यू थ्री मिलती है। अगर मैं इसको graph पे प्लॉट करूं, अगर इस पॉइंट को अगर मैं graph पे प्लॉट करूं तो जीरो कॉमा थ्री मेरा कहीं यहां पर आएगा, जीरो वन टू थ्री, ये पॉइंट हो जाएगा मेरा जीरो कॉमा थ्री, यानी कि मेरी line इस पॉइंट से पास कर रही होगी। अभी मुझे ये नहीं पता कि इसकी slope क्या है, हो सकता है कि ये line ऐसे जा रही हो, हो सकता है कि ये line ऐसे जा रही हो, लेकिन मैं एक चीज़ तो बोल सकता हूँ कि इस line का y-intercept हमेशा थ्री रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मुझे पता है कि ये y-axis को इस जीरो कॉमा थ्री पे कट कर रही है।
तो मैं बोल सकता हूँ कि इस line का जो इंटरसेप्ट है या फिर जो y intercept है, ये थ्री के बराबर है। और कमाल की बात यह है कि ये इक्वेशन हमें खुद बताती है कि इसका इंटरसेप्ट थ्री होगा। अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर ये जो लास्ट में ये कांस्टेंट है, ये थ्री लिखा हुआ है। यही थ्री हमारा इस line का y intercept हो जाता है। और हम देख भी सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि y intercept का मतलब है वो y coordinate जहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो हो। तो जैसे ही हमने x की वैल्यू ज़ीरो कर दी, जो भी बच गया था वो मेरा इंटरसेप्ट ही होना था। तो यानी कि इस line की इक्वेशन को देख के मैं बता सकता हूँ कि इसका y-intercept क्या होगा। लेकिन क्या इस line की इक्वेशन को देख के मैं बता सकता हूँ कि इसकी slope क्या होगी? अब क्योंकि इसका नाम slope-intercept form है और ये y-intercept हमें देख के बता रहा है, तो होना तो यही चाहिए कि slope भी हमें देख के पता लग जाए। तो चलो उसके लिए मैं इसको साफ करता हूँ यहाँ से और मैं एक दूसरा पॉइंट निकालने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं x की कोई एक वैल्यू लूँ, मान लेते हैं मैं x की वैल्यू वन लेता हूँ, मैंने ज़ीरो से वन यानी कि एक यूनिट बढ़ा दिया, मैंने यहाँ पर प्लस वन कर दिया। जब मैंने x एक यूनिट बढ़ाया तब मेरे y की वैल्यू क्या होती है? तो यहाँ पर x एक बढ़ाने पे मेरे x की वैल्यू हो जाती है वन, तो ये हो जाएगा two into one plus three यानी कि फाइव, तो यानी कि मेरे y की वैल्यू हो जाएगी फाइव। तो x एक बढ़ाने पे मेरा y यहाँ पर दो बढ़ रहा है, यहाँ पर मैं प्लस टू लिख सकता हूँ। अगर मैं यही चीज़ दोबारा करूँ, अगर मैं x में एक और वैल्यू बढ़ाऊं, अगर वन से मैं x को टू कर दूं, मान लेते हैं वन में एक वैल्यू और जोड़ के मैंने इसको टू कर दिया, तब देखते हैं y कितना होगा। तो जब x की वैल्यू टू होती है तो ये हो जाएगा टू इंटू टू यानी कि फोर प्लस थ्री यानी कि सेवन। तो जब x मैंने एक और बढ़ाया तो y मेरा फिर से दो यूनिट बढ़ गया। तो सीधी सी बात यह है कि जब भी मैं x में एक यूनिट बढ़ाऊंगा मेरा y दो यूनिट बढ़ेगा। और यही चीज तो मेरी slope बताती है। मेरी slope कहती है, अगर मैं यहां लिखूं, slope का मतलब होता है change in y by change in x, यानी कि rate of change of y with respect to x। तो यानी कि जब मैं x में छेड़खानी करता हूं तो y में कितनी छेड़खानी होती है। तो यहां से मैं देख सकता हूं कि मेरी इस line के लिए अगर मेरा चेंज इन x one है, अगर मेरा डेल्टा x वन है, तो मेरा चेंज इन y to होगा, यानी कि इस line की slope होनी चाहिए टू। और ये टू, ये भी तो मुझे इस line की इक्वेशन में यहां पर ये दिख रहा है, ये टू मेरा यहां रखा हुआ है x के बगल में। तो यानी कि इस line की इक्वेशन को देख के हम बता सकते हैं कि इसका y-intercept क्या होगा और इसकी slope क्या होगी। अगर मैं इसका graph बनाना चाहूं, मान लेते हैं मैं एक पॉइंट और लेता हूं, ये जो टू कॉमा सेवन है, तो टू कॉमा सेवन ये मेरा एक और पॉइंट हो गया। और अगर इन दोनों पॉइंट से पास करने वाली मैं एक line बनाऊं, तो अगर मैं line बनाऊं जो इन दोनों पॉइंट से पास कर रही है, तो वो कुछ ऐसी होगी।
मेरी line ऐसी बनेगी। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इस line की एक पॉजिटिव slope है, क्योंकि x बढ़ाने से मेरा y बढ़ रहा है। और यहाँ पर अगर मैं देखना चाहूँ कि कितना बढ़ रहा है तो हम देख सकते हैं कि अगर x में मैं एक यूनिट आगे बढ़ता हूँ तो मेरा y दो यूनिट बढ़ता है। अगर मैं x में दो यूनिट आगे बढ़ता हूँ तो मेरा y चार यूनिट आगे बढ़ता है। अगर मैं x में दो यूनिट आगे बढ़ूं, यानी कि अगर मेरा चेंज इन x दो है तो मेरा change in y, change in y ये चार के बराबर है। तो delta y by delta x four upon two मेरा वापस से टू हो जाता है। और अगर मैं नीचे आऊँ, यही चीज़ मैं उल्टा करूँ, अगर मैं x में दो यूनिट कम कर देता हूँ तो मेरा y भी चार यूनिट कम हो जाता है। तो यानी कि change in y by change in x मेरा हमेशा दो के बराबर रहेगा, यानी कि इस line की slope सही में दो के बराबर है। तो यहाँ पर हमें समझ में आता है कि हम इस फॉर्म को slope-intercept form क्यों बोलते हैं, क्योंकि अगर एक साइड सिर्फ y लिखा हुआ है और बाकी सारी चीजें अगर दूसरी साइड है तो तुम x की वैल्यू जीरो करके सीधे सीधे y-intercept निकाल सकते हो। तो y-intercept तो मेरा वैसे ही आ जाएगा, और जो भी x के बगल में लिखा हुआ है वो मेरा change in y by change in x के बराबर हो जाएगा, तो वो मेरी slope के बराबर हो जाएगा। तो इसी चीज़ का अगर मैं एक और एग्जाम्पल लूँ, मैं यहाँ पर थोड़ी सी जगह बनाता हूँ। मान लेते हैं मेरी एक दूसरी line है जिसको मैं लिखता हूँ y बराबर y बराबर माइनस एक्स प्लस टू, और क्योंकि मेरी ये line slope-intercept form में लिखी हुई है तो मैं यहाँ पर इसको देख के बता सकता हूँ कि इसका जो y-intercept होगा, जो इसका y-intercept होगा ये होगा प्लस टू, और जो इसकी slope होगी ये होनी चाहिए जो x के बगल में लिखा हुआ है, ये कांस्टेंट है माइनस वन, तो slope होनी चाहिए इसकी माइनस वन। इसका अगर मैं graph बनाऊं तो y-intercept मेरा जब प्लस टू है तो वो पॉइंट मेरा यहाँ पर होगा, और एक नेगेटिव slope का मतलब ये है, slope जो माइनस वन है इसका मतलब ये है कि अगर मैं x में एक यूनिट आगे बढ़ता हूँ तो मुझे y में एक यूनिट नीचे आना होगा, यानी कि एक यूनिट कम करना होगा। अगर मैं x में दो यूनिट आगे बढ़ाता हूँ तो मुझे y में दो यूनिट नीचे आना होगा। तो जो मेरी line है वो कुछ इस तरह से बनेगी। अगर मैं बनाना चाहूँ तो मेरी line जिसकी slope माइनस वन है वो कुछ ऐसे बनेगी। तो ये हो जाएगी मेरी line y equals to minus x plus two. तो इस तरह से हम किसी भी line की अगर इक्वेशन लिखें इस slope-intercept form में तो उसको देख के ही हम बता सकते हैं कि उसका y-intercept क्या है और उसकी slope क्या है। बस यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ है जिसका तुम्हें थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। कभी-कभी हम ये भूल जाते हैं कि इस y का कोफिशिएंट क्या होना चाहिए। तो slope-intercept form बोलती है कि इस y के आगे कुछ नहीं होना चाहिए, यानी कि इसका कोफिशिएंट हमारा वन होना चाहिए। तो y का कोफिशिएंट दोनों केसेस में मेरा वन था।
अगर y का कोफिशिएंट वन है, तभी हम बोल सकते हैं कि जो x के बगल में लिखा है वो इसकी slope हो जाएगी और जो कांस्टेंट है वो इसका y-intercept हो जाएगा। मैं चाहता हूँ कि तुम इस बारे में खुद से सोचो कि y का कोफिशिएंट अगर हम वन की जगह कुछ और कर दें, टू कर दें या फोर कर दें या सेवन कर दें, तो क्या उसके बाद भी हम इसकी slope और इंटरसेप्ट देख के निकाल सकते हैं या नहीं?